जैसे कि आप लोगों को पता होगा 9 मई वो डेट थी जब हमारी fourth generation Maruti Swift launch होने वाली थी। बट अब उस 9 मई का क्या फ़ायदा जब पूरी की पूरी गाड़ी हर एक वेरिएंट रिवील हो चुके हैं। जी हाँ, बिल्कुल सही सुना आपने, इस गाड़ी का top variant, mid variant, base variant, हर एक वेरिएंट अच्छी तरीके से रिवील हो चुके हैं, डिस्क्लोज हो चुके हैं, जिसकी हम आज की वीडियो में बात भी करने वाले हैं। जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा, हमारी नए वाली मारुति Swift की बुकिंग्स वगैरह ओपन हो चुकी हैं, जिसके ऊपर हमने एक और वीडियो बनाई थी पहले भी। बट उस दिन के बाद से मारुति ने स्टॉक अप करना चालू कर दिया है, अपने स्टॉक यार्ड में गाड़ियां लानी चालू कर दी हैं। उसी वजह से इसके सारे के सारे वेरिएंट डिस्क्लोज हो चुके हैं। सभी वेरिएंट्स को आज की वीडियो में हम कवर करने वाले हैं। टॉप मॉडल यानी कि ZXI, mid variant यानी कि VXI और BASE MODEL यानी कि LXI variant. Pricing की अगर हम बात करें तो एक्सपेक्टेड प्राइस जो है इसका साढ़े छह लाख रुपए से शुरुआत है, यानी कि ऑन रोड ये आराम से आठ लाख के आसपास जाएगा। साढ़े सात से आठ लाख रुपए का हमको LXI variant पड़ जाएगा। और क्या क्या फीचर्स इसके अंदर मिलने वाले हैं वो जानकर आप भी शौक होने वाले हो, क्योंकि अगर आप इसका बेस वेरिएंट भी लेते हो तो भी आपको काफी कम खर्चे में टॉप वाली फीलिंग आ जाएगी। अब और टाइम वेस्ट नहीं करते, चलते हैं वीडियो के अंदर और बताते हैं आपको क्या क्या फीचर्स, क्या क्या मजेदार चीजें हमको मिलने वाली हैं LXI, ZXI और VXI variants में। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि इस गाड़ी में नया क्या चीज आने वाली है। तो जो मेन पॉइंट रहने वाला है इस गाड़ी का वो है इसका ये नए वाला जी सीरीज का 1.2 लीटर का 3 सिलेंडर इंजन। कई लोगों को इसके 3 सिलेंडर इंजन से काफी ज्यादा शिकायतें हैं। मैं आपको बता दूं, 4 सिलेंडर और 3 सिलेंडर में कोई भी ज्यादा फर्क देखने के लिए नहीं मिलेगा। और एट the and अगर आपको कोई गाड़ी 5 से 6 के एमपीएल का एवरेज बढ़ाकर दे रही है तो आपको वैसे भी कोई एतराज नहीं होना चाहिए। और ऐसी बात भी नहीं है कि आपको पावर में कटौती देखने के लिए मिलेगी, वही हमको इक्यासी बी एच पी की पावर मिलने वाली है और 111 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलने वाला है। 2-3 यूनिट का फर्क होने वाला है, जो कि खाली पेपर तक ही सीमित रहता है, क्योंकि रियल लाइफ में आप इसको नोटिस भी नहीं कर पाओगे। ये है इस गाड़ी का सबसे बेस वेरिएंट यानी कि हमारा LXI variant. मैं आपको बता दूं, इस गाड़ी के अंदर एक्सटीरियर के लुक्स हमको बिल्कुल वही मिलने वाले हैं जो कि हमको टॉप मॉडल में मिलते हैं। थोड़ी बहुत चीजों की कमी रहने वाली है जो कि मैं आपको अभी बताता हूं। सबसे पहला चेंज जो हमको देखने के लिए मिलता है वो ये है कि इस गाड़ी के हेडलाइट यूनिट के अंदर जो एलईडी पार्ट हमको देखने के लिए मिलता था उसको हटाकर यहाँ पर एक क्रोम स्ट्रिप लगा दी गई है। बाकी इस गाड़ी के अंदर हमको एलॉय व्हील्स, व्हील कवर कुछ भी नहीं देखने के लिए मिलता है, खाली स्टील रिम्स देखने के लिए मिलते हैं। व्हील कवर आपको एसेसरीज का पार्ट मिलेगा। टायर साइज की बात करें तो वो भी मात्र हमको 14 इंच के स्टील रिम्स मिलने वाले हैं। तो डेफिनेटली अगर ये गाड़ी आप लेते हो तो आपको इसके अंदर एलॉय व्हील्स तो लगवानी पड़ेंगे, जो कि है इसके 16 इंच के डुअल टोन एलॉय व्हील्स, जो कि हमको मेन टॉप वेरिएंट में मिलते हैं। बाकी आप देख सकते हो साइड व्यू मिरर काफी ज्यादा बेसिक वही हमको ब्लैक कलर में देखने के लिए मिलता है। डोर हैंडल्स भी हमको ब्लैक कलर में देखने के लिए मिलते हैं। इंडिकेटर हमको साइड फेंडर पे देखने के लिए मिलता है, यानी कि निखट बेस वाली फीलिंग आ रही है इस गाड़ी को देखने से। एक चीज मेरे को काफी अच्छी लगी इस गाड़ी के अंदर जो कि है इसका रियर प्रोफाइल। जैसे कि आप देख सकते हैं टेल लाइट को वही सेम रखा गया है जो कि इसके टॉप मॉडल के अंदर देखने के लिए मिलती है। वो अलग बात है कि इस गाड़ी के अंदर हमको कोई भी एंटीना नहीं मिलता है, रियर डिफॉगर, रियर वाइपर हर चीज मिसिंग है, बट फिर भी रियर लुक्स को देखकर आप ज्यादा जज नहीं कर पाओगे कौन सा वेरिएंट जा रहा है। बाकी इंटीरियर की फोटो इस वेरिएंट की हमको नहीं मिल पाई है, लेकिन हम यहीं से आइडिया लगा सकते हैं काफी ज्यादा बेसिक इंटीरियर रहने वाला है। देखो ज्यादा कुछ फीचर्स वगैरह की उम्मीदें मत रखना इस वाले वेरिएंट से, क्योंकि ये बिल्कुल ही बेस वेरिएंट होने वाला है। इसमें कंपनी बहुत ज्यादा कटौती करती है, कॉस्ट कटिंग करती है। जैसे कि आप फॉग लाइट वगैरह में भी देख सकते हो, कोई भी फॉग लाइट वगैरह नहीं देखने के लिए मिलता है इसके अंदर।
तो इस वेरिएंट को लेने के बाद आपका मेन काम रहेगा इसका एलॉय व्हील्स चेंज करवाना, इसके अंदर एलईडी डीआरएल लगवाना और फॉग लाइट लगवाना। इतना सब काम करके ही आप इसको टॉप मॉडल बनवा सकते हो और टॉप मॉडल के मजे ले सकते हो। उसके बाद आती है हमारा ये VXI variant, जो कि होने वाला है मिड वेरिएंट, जो कि हमेशा से Swift का most value for money variant भी रहा है। जैसे कि आप इसके अंदर देख ही पा रहे हो, एलईडी डीआरएल तो इसके अंदर भी नहीं मिलते, फॉग लाइट तो इसके अंदर भी नहीं मिलता, बट साइड में आप देख सकते हो electronic adjustable side view mirror मिल जाता है, इंडिकेटर भी हमको साइड व्यू मिरर पे ही मिल जाते हैं, बॉडी कलर्ड हमको डोर हैंडल देखने के लिए मिलते हैं। इसी के साथ साथ व्हील कवर भी आपको कंपनी प्रोवाइड करवा देगी। ये कुछ रियर प्रोफाइल हमको देखने के लिए मिल जाती है VXI variant के अंदर, जहां पर मैंने टेल लाइट तो आपको बताई दी, टॉप मॉडल वाली मिलने वाली है। रियर डिफॉगर मिलता है इसके अंदर, रियर वाइपर इसके अंदर भी अवेलेबल नहीं है। कुछ इस टाइप का इंटीरियर इस गाड़ी के अंदर हमको देखने के लिए मिल जाता है, जहां पर ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल जैसे फीचर्स इसी वेरिएंट से आने चालू हो जाते हैं। बाकी आप देख ही सकते हो पूरे का पूरा इंटीरियर हार्ड प्लास्टिक के मटेरियल से बना हुआ है। सेंटर में हमको एक छोटी सी स्क्रीन देखने के लिए मिलती है, मोस्ट प्रोबेबली सात इंच की रहने वाली है। स्टीयरिंग माउंटेड कंट्रोल्स रहने वाले हैं इस गाड़ी के अंदर, क्रूज कंट्रोल जैसे ऑप्शंस नहीं है। सेमी डिजिटल इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर रहने वाला है, जो कि काफी ठीक ठाक है, डिसेंट सा फीचर है। बात करें इस गाड़ी के बूट स्पेस की, तो पहले वाली Swift में हमको दो सौ पैंसठ लीटर का बूट स्पेस मिलता था, बट कहा तो जा रहा है कि इस वाली Swift में हमको थोड़ा बढ़ा हुआ बूट स्पेस मिलेगा, बट इस बात में कितनी सच्चाई है ये तो आपको नौ मई को ही पता चलेगी। बाकी अब आ जाते हैं हमारे बिल्कुल ही टॉप मॉडल पे। वैसे तो ये बिल्कुल टॉप मॉडल नहीं है, ZXI मॉडल है ये वाला। ZXI ऑप्शनल भी आ सकता है, जिसके अंदर मोस्ट प्रोबेबली हमको सत्रह इंच के अलॉय व्हील्स देखने के लिए मिलेंगे। बाकी इसके अंदर आप देख सकते हो एलईडी डीआरएल हमको मिलने वाले हैं एल शेप के, नीचे की साइड हमको मस्त से एलईडी फॉग लैम्प मिलने वाले हैं। साइड में हमको electronically adjustable side view mirror मिलने वाला है, बॉडी कलर डोर हैंडल मिलने वाले हैं, रिक्वेस्ट सेंसर मिलने वाला है डोर हैंडल पे, जो कि काफी अच्छा एक पॉइंट है। बाकी सोलह इंच के डुअल टोन इसके वो रहने वाले हैं अलॉय व्हील्स। जैसे कि मैंने आपको बताया रियर व्यू तो बिल्कुल ही सेम रहने वाले हैं इसके सभी वेरिएंट्स के, जैसे कि आप क्लियरली चेकआउट कर ही पा रहे होंगे। नीचे की साइड एक अलग चीज है, हमको चार पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं, रियर कैमरा मिल जाता है, बाकी रियर वाइपर के साथ रियर डिफॉगर जैसे फीचर्स भी मिल जाते हैं इसके रियर प्रोफाइल में। बाकी कुछ इस टाइप का इंटीरियर इस गाड़ी के अंदर हमको देखने के लिए मिलने वाला है। मैं आपको बता दूं ये गाड़ी हमारी दो ट्रांसमिशन ऑप्शन के साथ आने वाली है, फाइव स्पीड मैनुअल और फाइव स्पीड ऑटोमेटिक। कुछ इस टाइप का इंटीरियर रहने वाला है, फुल ब्लैकड आउट, जहाँ पे हो सकता है हमको वायरलेस चार्जिंग के ऑप्शंस देखने के लिए मिल जाए। थ्री सिक्सटी डिग्री कैमरा तो मिल ही नहीं रहा है इसके अंदर, खाली एक रिवर्स कैमरा मिलता है रियर पार्किंग सेंसर्स के साथ। बाकी स्टीयरिंग पे हम देख सकते हैं वही हमारा नॉर्मल वाला सुजुकी का स्टीयरिंग व्हील रहने वाला है, मल्टीमीडिया के कंट्रोल्स और क्रूज कंट्रोल के ऑप्शंस रहने वाले हैं। बीच में हमको डिसेंट सी नौ से दस इंच की टच स्क्रीन मिलने वाली है, एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड ऑटो के साथ ही आएगी। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिलने वाला है इस वेरिएंट के अंदर हमको। आइडल स्टार्ट स्टॉप बटन आप क्लियरली चेकआउट कर ही पा रहे होंगे। सेफ्टी की बात करें तो अच्छा खासा काम करा है सुजुकी वालों ने इस बार, जहां पर हमको छह एयरबैग स्टैंडर्ड मिलते हैं, डुअल डिस्क मिलती है फ्रंट और बैक में, थ्री पॉइंट सेफ्टी बेल्ट और ट्रैक्शन कंट्रोल जैसे फीचर्स हर ही वेरिएंट के अंदर मिलते हैं। तो यही थे इस गाड़ी के तीन वेरिएंट्स, LXI, ZXI और VXI। कैसे लगे मेरे को कमेंट करके जरूर बताना, और आपके क्या व्यूज है नए वाली मारुति Swift को लेकर ये भी कमेंट करके जरूर बताना। हम सारे के सारे कमेंट पढ़ते हैं और काफी मजा आता है आप लोगों के कमेंट पढ़ने में। कमेंट कर दिया करो, हम सारे के सारे कमेंट पढ़ते हैं। बाकी ऐसी मस्त मस्त वीडियोस हम बनाते रहेंगे, तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखो और नोटिफिकेशन बेल दबा देना, जैसे ही हम वीडियो डालें आपको नोटिफिकेशन पहुंच जाए। बाकी यहाँ ये तो था इनफॉर्मल वे में पूरी गाड़ी डिस्क्लोज हो चुकी है। नौ तारीख को ऑफिशियली पूरी गाड़ी रिवील हो जाएगी, तो नौ तारीख को हम बढ़िया स्पेसिफिक एक Variant list, price list, engine wise और भी बहुत सारी जितनी भी डिटेल्स हमको मिलेंगी सभी के ऊपर हम वीडियो बनाएंगे। तो 9 तारीख को भी जरूर आना मत भूलना इस चैनल पे। बाकी चलो आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं ऐसी किसी बड़ी ऐसी वीडियो में, तब तक के लिए stay awesome, stay safe, bye bye.